पंडित नहरू ने मतलब अपनी लाइफ देदी लाइफ देदी हिंदुस्तान के लिए सालों जेल में रहे अमिचाई जी को शाहिद history नहीं मालूं वो तो मैं expect नहीं कर सकता हूं कि उनको history मालूं वो तो history को rewrite करते रहते हैं ये पूरा का पूरा distrakes करने का है बेसिक इशू जाती जनगरना और जो भागिदारी है इस देश की जो धन देश का है वो किसके हातों में जा रहा है ये main issue है और इस issue को ये लोग discuss नहीं करना चाएंगे इससे डड़ते हैं इससे भागते हैं नगर ये issue को हम आगे ले जाएंगे और जो गरीब लोगों का हक है वो हम उनको दिलवाएंगे कि यह सब यदि करते हैं यह यह सब पिस रहें यह नहीं नहीं कर देखा। हमारा भी उपीज danya कि इन्होंने ओभी सी डिया ठीक Today, सवाल यह है कि कि अंदर कि कितनी भागीदारी है प्रधानमंत्री OBC हैं मगर सरकार को 90 अपसर चलाते हैं 90 अपसर में से तीन OBC है और जो OBC है उनका कोने में ऑफिस है तो मेरा पॉइंट है कि सरकार का सिस्टम हमारा institutional system जो है पूरा उसमें OBC की कितनी भागीदारी है दलितों की कितनी भागीदारी है आदिवासियों की कितनी भागीदारी है ये हिंदुस्तान के सामने main सवाल है और ये मुझे बोलने दीजे आप से सवाल पोचा तो बोलने दीजे ये main main issue है और 24 गंटा ये डिस्ट्राइक करने के लिए कभी जवाला नहरू के बारे में बोलेंगे कभी किसी और के बारे मों बोलेंगे बात भागीदारी की है थैंक यू इसमें ने ये भी कहा कि भारत जोड़ो याता ने आपके बहुत चेंज के तो आप क्या कहिए गा उस भूप को लेकर जबकि आपका काती एसुसेशन रहा है अपने अवदा के साथ